हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा लेस्टर सिटी वर्सेस एवर्टन के बीच। मैच का वेन्यू होगा लेस्टर एंड किक ऑफ होगा रात में 12:30 AM पे। अब जनरली ये दोनों जो क्लब्स हैं ना, ये प्रीमियर लीग के मिड टेबल क्लब्स में काउंट होते हैं, लेकिन ये वाला सीजन इन दोनों ही क्लब्स का अच्छा नहीं जा रहा। अभी दोनों पे जो है रिलीगेशन का खतरा मंडरा रहा है। फिलहाल आप देखेंगे लेस्टर अभी पॉइंट्स टेबल में एटीन्थ में है, एवर्टन उनसे जस्ट नीचे नाइनटीन्थ स्पॉट में है। तो अगर यहाँ से कुछ और मैचेस में परफॉर्मेंस सुधारते नहीं है तो हो सकता है इन दोनों में कोई एक टीम, या ऐसा भी हो सकता है ये दोनों टीम अलोंगसाइड साउथहैम्पटन आपको रिलीगेट होते हुए दिखाई दे। तो ये वाला मैच ना दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों इस मैच को टारगेट करने वाले हैं, क्योंकि अगर रिलीगेशन से निकलना है इससे बड़ा बढ़िया फिक्सचर नहीं होगा जहाँ पे दो स्ट्रगलिंग टीम एक दूसरे के आमने सामने भिड़ ली है। अब मैं फिलहाल लेस्टर के बारे में बताऊं तो ये एटीन्थ में है, 33 में इन्होंने अपने 8 मैचेस जीते हैं, 5 ड्रॉ 20 लॉस हैं, 44 गोल मारे हैं, गोल स्कोरिंग वाइज इनको इश्यूज नहीं आ रहे हैं, 57 गोल कंसीड कर दिया, डिफेंसिवली इश्यूज हैं और 29 इनके पॉइंट है, जबकि एवर्टन 19 में 33 में 6 मैचेस जीते हैं, 10 ड्रॉ 17 लॉस है, इनको इश्यूज आ रहे हैं गोल स्कोरिंग में, सिर्फ 25 गोल मारे हैं, सबसे लोएस्ट है जो कि पूरी लीग में, 50 गोल कंसीड भी कर दिया और 28 इनके पॉइंट है। अब अगर जो भी टीम इन दोनों में याला मैच जीतेगी ना, उसके बाद अच्छा खासा एडवांटेज हो जाएगा, वो सीधे जंप मार के यहाँ पे चले आएगी सिक्सटीन्थ स्पॉट में। तो दोनों के लिए मैच जीतना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। फिलहाल अगर आप रिसेंटली देखेंगे ना, दोनों टीम ने अपने मैनेजर बदले हैं। एवर्टन ने फ्रैंक लैम्पार्ड को सैक किया, उसके बाद वो शॉन डाइच लाए थे जो कि एक अच्छे मैनेजर थे। ऑल्दो शॉन डाइच के अंडर में शुरुआत अच्छी रही थी, मुझे याद है उन्होंने आर्सेनल को भी स्टार्टिंग स्टार्टिंग में हराया था जब शॉन डाइच नए नए आए थे। उसके बाद उनकी फॉर्म जो है गिर गई है। इनफैक्ट लास्ट पाँच छः मैचेस में एवर्टन बिल्कुल अच्छा नहीं कर रही है, या तो ये हारे हैं या इन्होंने ड्रॉ करा है। वहीं लेस्टर, लेस्टर ने भी अभी रिसेंटली ब्रेंडन रॉजर्स को सैक किया और एक केयर टेकर मैनेजर यहाँ पे आए जो कि फॉर्मर एस्टन विला मैनेजर थे डीन स्मिथ, और जब से डीन स्मिथ आए इंप्रूवमेंट आई है। 3 मैचेस उनके अंडर में खेले जिसमें एक हारे हैं जो सिटी से ऑब्वियस लॉस थी, उसके अलावा 2 मैचेस में एक में उन्होंने विन कराया और एक उन्होंने ड्रॉ कराया, यानी कि अंडर डीन स्मिथ जो है लेस्टर में इंप्रूवमेंट नजर आ रही है। फिलहाल ये मैच लेस्टर के घर में है, ऑल्दो दोनों टीम इस मैच को जीतने के लिए मोटिवेटेड रहेगी, लेकिन मैं या तो स्लाइटली बैक करूंगा लेस्टर को या मैं एक ड्रॉ के लिए जाऊंगा, क्योंकि लेस्टर ऑल्दो जैसा भी करिए अटैकिंग वाइज उनके पास टैलेंट है, कई अच्छे अच्छे प्लेयर्स खेलते हैं, तो मैं यहाँ पे बैक करूंगा लेस्टर को या मैं एक बैलेंस टीम बनाऊंगा। अगर एवर्टन लेस्टर को हरा देती है तो भी मुझे सरप्राइज नहीं होगा। अब मैं एक बार आपको दोनों टीम का लास्ट मैच का रिजल्ट दिखाता हूँ। तो एवर्टन अपने लास्ट प्रीमियर लीग मैच में 4-1 से हार गई थी न्यूकासल से, जो एक गोल आया था मैकनील ने मारा था, जबकि लेस्टर ने एक 1-1 का ड्रॉ खेला था लीड्स से, वाडी का गोल था और मेडिसन का असिस्ट था। बाकी मैंने आपको बता दिया ऑल दो एवर्टन टक्कर दे सकती है, लेकिन यहाँ पे मैं स्लाइट फेवरेट लेस्टर को ही करने वाला हूँ। सबसे मेन चीज, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम या अपडेट होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है वो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।
अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले बात कर लेते हैं लेस्टर की, जो मेरे अकॉर्डिंग फेवरेट या स्लाइट फेवरेट है। तो मैं अभी इनके थोड़े से ज़्यादा प्लेयर पिक कर रहा हूँ, यानी कि मैं सिक्स या सेवन प्लेयर लेस्टर की पिक करूंगा। अगर ये क्लियर कट फेवरेट होते मैं सेवन कंफर्म पिक करता, लेकिन ये सिर्फ स्लाइट फेवरेट है, इस वजह से या तो मैं सिक्स पिक करूंगा या हो सकता है सिचुएशन के अकॉर्डिंग सेवन भी पिक कर लूँ। तो लेस्टर की प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। आइवर्सन इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर है कस्टानिया, वोट फायस, सोयंचू एंड क्रिश्चियनसन। अब वैसे इस मैच में मुझे लग नहीं रहा किसी की क्लीन शीट आएगी, क्योंकि लेस्टर को भी मैं डिफेंसिवली ज़्यादा ट्रस्ट तो नहीं करता हूँ, बट स्टिल किसी एक टीम के मैं ज़्यादा डिफेंडर ले जाने में ना मैं लेस्टर के लिए आऊँगा। ऑल्दो अगर किसी एक टीम को अभी भी स्लाइटली क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा तो भी मैं लेस्टर को करूंगा, क्योंकि एवर्टन भी अटैकिंग वाइज स्ट्रगल कर रही है। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ ना, टोटल तीन डिफेंडर ले आ रहा हूँ, जिससे मैं दो तो लेस्टर के लिए आ रहा हूँ, एक मैं एवर्टन से ले आ रहा हूँ जिससे एक बैलेंस बन जाए, और एक एवर्टन के डिफेंडर टर्कोस्की, वो सेट पीसेस में बहुत अच्छे हैं, जबकि लेस्टर जो है सेट पीस डील करने में उनको इशू होता है, इस वजह से भी मैं टर्कोस्की ले जा रहा हूँ। तो अभी मेरे यहाँ से टॉप टू चॉइस है कस्टानिया एंड क्रिश्चियनसन, दो इनके दोनों फुल बैक्स हैं। कस्टानिया अटैकिंग वाइज भी बहुत अच्छे हैं, डिफेंसिवली अच्छे हैं, इनफैक्ट इस सीजन के इनके one of the best player होंगे। और क्रिश्चियनसन भी लास्ट कुछ मैचेस से मौका मिला इनकी न्यू साइनिंग से, ये भी डिफेंसिवली ऑफेंसिवली अच्छा कर रहे हैं। तो मैं अभी के लिए इन दोनों डिफेंडर को पिक करके चल रहा हूँ। अगर आपको लग रहा है लेस्टर फेवरेट है, वो क्लीन शीट रख लेगी, तो आप थर्ड डिफेंडर वाउट फायस को भी ऐड कर लेना, ये बंदा भी डिफेंसिवली और हेडर में अच्छा है, बट फिलहाल मैं सिर्फ दो पिक कर रहा हूँ, जो है कस्टानिया एंड क्रिश्चियनसन। सुमारे एक प्रॉपर डिफेंसिव माइंडेड प्लेयर है, ठीक ठाक डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं। अभी मैं इग्नोर कर रहा हूँ, इनसे बेटर ऑप्शन मिल रहे। अभी मैं टिलेमंस को पिक करूंगा, जो कि अंडर डीन स्मिथ अब रेगुलर खेलने लगे हैं, और टिलेमंस आप जानते हैं डिफेंसिव वर्क भी करते हैं, बीच बीच में ओकेजनली गोल असिस्ट भी करते हैं, क्रिएटिविटी भी ऑफर करते हैं। तो मैं अभी के लिए यूरी टिलेमंस को तो मिडफील्ड में श्योरली पिक करके चल रहा हूँ। टेटे का ठीक ठाक सा सीजन जा रहा है, ऑल्दो बहुत in front of the goal consistent नहीं है, तो मैं अभी टेटे को इग्नोर कर रहा हूँ। अभी मैं जेम्स मेडिसन और हार्वी बार्न्स इन दोनों को हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा, जो लेस्टर के दो बेस्ट अटैकिंग प्लेयर होंगे सीजन के, वो ये दोनों हैं। इनफैक्ट मेडिसन तो इनके सेकंड टॉप स्कोरर है, नौ गोल भी मारे हैं और सात असिस्ट भी इन्होंने प्रोवाइड किए हैं, क्रिएटिविटी भी ऑफर करते हैं, कॉर्नर्स वगैरह भी लेते हैं, जबकि बार्न्स इनके टॉप स्कोरर दस गोल मारे और एक असिस्ट प्रोवाइड किए हैं। तो मैं मेडिसन को पिक करूंगा, बार्न्स को पिक करूंगा। इन केस अगर आप लेस्टर को बैक कर रहे हैं, आप इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं जेमी वार्डी की। वार्डी के बारे में आप जानते होंगे, जो पहले से प्रीमियर लीग फॉलो कर रहे हैं, लास्ट कई सीजन से लेस्टर के टेलिस्मैन है, लेकिन इस सीजन अंडर ब्रेंडन रॉजर्स जब तक इनके मैनेजर थे, इनको जो है बहुत ज़्यादा गेम टाइम नहीं मिल रहा था। बट जब से डीन स्मिथ आए, पिछले तीन मैचेस में इनको ठीक ठाक गेम टाइम मिल रहा है और आज एक्सपेक्टेड है स्टार्ट भी कर सकते हैं। इनफैक्ट इन्होंने लास्ट मैच में गोल स्कोर भी किया था सब्सिट्यूट से आगे। अभी मैंने वार्डी को पिक किया क्योंकि एवर्टन इन दिनों अच्छा नहीं कर रही है, और दूसरा लेस्टर और एवर्टन दोनों के लिए डू और डाई मैच है, तो मैं अटैकर नहीं छोड़ना चाहता। बट अगर आप श्योर है वार्डी गोल असिस्ट नहीं करेंगे, आप चाहे तो इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन अभी मैं वार्डी को पिक करके हूँ। हाँ एक चीज़ है, अगर इनका ऑफ डे आता है सब्सिट्यूट हो सकते हैं, इनके प्लेस में इनाचो या डाका में कोई सेकंड हाफ में अंदर आ सकता है, बट फिलहाल के लिए मैंने वार्डी को पिक किया है। अब ये लेस्टर सिटी की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी।
अब हम बात करते हैं पेनल्टी टेकर की। इन केस वाडी और टिलेमंस खेलते हैं, इहनाचो नहीं खेलते हैं, मैं गारंटीड हूँ कि वाडी पेनल्टी लेंगे। अगर वाडी और इहनाचो नहीं खेलते, टिलेमंस खेलते हैं और मोस्ट प्रॉब्ली मेडिसन और बांस भी खेलते हैं, तो भी मैं अज्यूम कर रहा हूँ टिलेमंस जो है वो पेनल्टी लेंगे। लेकिन अगर वाडी, इहनाचो और टिलेमंस दोनों खेलते हैं तो हो सकता है पेनल्टी इहनाचो ले, क्योंकि एक मैच अभी हुआ था लास्ट वाला, उसमें जो है वाडी भी फील्ड में थे, टिलेमंस भी फील्ड में थे, लेकिन जो पेनल्टी हुई तो इहनाचो ने ली थी। तो कहने का मतलब है इन तीनों में कोई भी पेनल्टी ले सकता है। अब इनका मैनेजर ही जानता है, जहां तक मुझे ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं वो जेमी वार्डी के हैं। फिलहाल ये मैंने इनके सीजन के स्टेट दिखाए लेस्टर के प्रीमियर लीग के, आप ये स्टेट देख लेना। अपोनेंट की बात करने से पहले वही चीज़ बता रहा हूँ, इस मैच के लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम अपडेट होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है वो आपको या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं एवर्टन की। तो जॉर्डन पिकफर्ड इनके गोलकीपर है, बहुत बहुत अच्छे शॉट स्टॉपर है, इनफैक्ट इंग्लैंड नेशनल टीम के भी नंबर वन गोलकीपर हैं। तो मैं पिकफर्ड को अभी श्योरली रिकमेंड करूंगा। चार इनके डिफेंडर है, गॉडफ्री, कीन, टर्कोस्की एंड मिकोलेंको। अब ये मैंने मिको लिखा है बिकॉज स्पेस नहीं था, मिकोलेंको है। फिलहाल अगर आपको लगता है लेस्टर अपने घर में क्लीन शीट रख लेगी तो, तो आप इनका कोई भी डिफेंडर नहीं ले आना, लेकिन मैं थोड़ा सा बैलेंस लग, बना रहा हूँ और इन केस अगर यहाँ पे एक उलटफेर होता है, एवर्टन निकाल लेती है मैच विद क्लीन शीट, तो डिफेंडर हमें plus twenty point clean sheet के भी दे देगा। और वो डिफेंडर है टर्कोस्की। अब मैं इनको पिक करने का एक और रीजन मेरे पास ये है, ये हेडर में बहुत ज़्यादा सॉलिड है और जो लेस्टर है उनका डिफेंस जो है वो सेट पीसेस डील, डील करने में उनको इश्यूज आते हैं। इस वजह से अभी के लिए मेरी इनके डिफेंस में नंबर वन चॉइस है टर्कोस्की, जो इनके मेन सेंटर बैक है, हेडर में अच्छे हैं, डिफेंसिव भी अच्छे हैं, पासेस वगैरह के भी काफ़ी पॉइंट देंगे। बाकी एक से ज़्यादा पिक करना है आप मिकोलेंको या कीन में भी किसी को ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं फिलहाल सिर्फ टर्कोस्की को ही पिक करके चल रहा हूँ। डिकोरे, गे, ओनाना तीनों जो है सेंट्रल मिडफील्ड में खेलेंगे। ओनाना मैंने थोड़ा सा आगे लिखा है लेकिन इनकी पोजीशनिंग यही रहेगी। ये एक फोर फाइव टू का कॉम्बिनेशन है, सॉरी फोर फाइव वन का, एक लोन स्ट्राइकर होंगे कल्वर्ट लुइन। फिलहाल अभी के लिए मैंने इन तीनों को इग्नोर किया क्योंकि इन तीनों की रिसेंटली उतनी ज़्यादा अच्छी फॉर्म नहीं है। स्टिल किसी के साथ जाना है, गे डिफेंसिव पॉइंट अच्छे देते हैं, जबकि ओनाना टर्कोस डकोरे जो है बीच बीच में ऑफेंसिव रन बनाते हैं, कभी कभी ओकेजनली गोल असिस्ट कर देते हैं। तो आप चाहे तो गे को कंसीडर कर सकते हैं या ओनाना को पिक कर सकते हैं, बट फिलहाल मैं अभी इन तीनों को इग्नोर करके गया हूँ। मैं इनके दोनों वाइट प्लेयर्स लेके गया हूँ, इवोबी एंड मकनील। इवोबी पूरे सीजन में बहुत इंप्रेसिव रहे हैं, गोल असिस्ट भी कर रहे हैं, रेगुलर डिफेंसिव भी कर रहे हैं। और मैकनील जो है ना, जो रिसेंटली मोस्ट इनफॉर्म प्लेयर का एवर्टन का है, वो ड्वाइट मैकनील है। जब से इनके न्यू मैनेजर आए हैं, शॉन डाइच आए हैं, उनके अंडर में मैकनील का परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा सुधरा है। इनफैक्ट लास्ट अगर मैं गलत नहीं हूँ तीन चार मैचेस में दो तीन गोल स्कोर कर चुके हैं। तो मैकनील बहुत अच्छी फॉर्म में अंडर शॉन डाइच, तो मैं अभी के लिए इनको श्योरली पिक करके चल रहा हूँ।
अब अभी मैंने काल्वर्ट लुइन को पिक किया जो इनके मेन नंबर नाइन है। ये वाला सीजन एक तो इंजरी की वजह से काफ़ी टाइम बाहर रहे और जब से इंजर्ड इंजरी से रिकवर होकर वापसी करी है तब से ये बिल्कुल फॉर्म में नहीं है, बिना गोल असिस्ट के बिल्कुल पॉइंट नहीं देते। लेकिन यहाँ एवर्टन भी जानती है उनके लिए डू और डाई मैच है, सामने लेस्टर का डिफेंस है जो उतना अच्छा नहीं है, तो जहाँ तक मुझे लग रहा है शायद एवर्टन एक आध गोल निकाल ले और इन, उनके मेन नंबर नाइन काल्वर्ट लुइन है, तो I think काल्वर्ट लुइन अच्छा कर सकते हैं। दूसरा इनके पास पेनाल्टी का एडवांटेज भी है, इस वजह से मैंने पिक तो किया, लेकिन अगर आपको इन पर डाउट है तो आप सीधे सीधे इनको हटाइए, या तो आप एक थर्ड डिफेंडर ले लीजिए लेस्टर का, या अगर आपके पास मिडफील्ड में स्पेस है आप ओनाना को या गे को किसी एक को पिक करके चल सकते हैं। तो ये एवर्टन की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। बाकी ये मैंने एवर्टन के सीजन के स्टैट लिखे हैं प्रीमियर लीग के। फिलहाल जो मेरी अभी इस मैच की prediction है, मैं एक टू वन लेस्टर विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। ऑल्दो ये टू नील लेस्टर भी होता है, क्लीन शीट से भी जीत सकती है लेस्टर, लेकिन ये वन नील या टू नील एवर्टन भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे इस स्टेज ऑफ द टूर्नामेंट में दोनों टीम के लिए मस्ट विन मैच है, तो दोनों ही यहाँ पे मोटिवेटेड होंगे इस मैच को विन करने के लिए। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने जॉर्डन पिकफर्ड एवर्टन से लिए, उनके एक डिफेंडर टर्कोस्की, दो मैंने लेस्टर से डिफेंडर लिए विक्टर क्रिश्चियनसन और कस्टानिया। यहाँ मैंने मेडिसन को पिक किया, बार्न्स है, टिलेमन है, यहाँ मैंने इवोबी और मैकनील पिक किया। फॉरवर्ड में मैंने काल्वर्ट लुइन और वार्डी को पिक किया है। अब एक तो आप अगर गारंटीड है काल्वर्ट लुइन गोल असिस्ट नहीं करेंगे तो आप इनको मत पिक करना, मिडफील्ड में स्पेस होता है, वैसे मेरे पास नहीं, अगर आपके पास होता है तो आप ओनाना या गाना गेम में किसी को ले सकते हैं, नहीं तो आप डिफेंस में वोट फायस या second Everton defender Michael Keane या मिकलोएंको में किसी के साथ जा सकते हैं। दूसरा, अगर आपको लगता है वार्डी फ्लॉप होंगे, सेम यही चीज़ आप वार्डी के लिए भी कर सकते हैं, एक डिफेंडर ऐड कर सकते हैं लेस्टर का। फिलहाल अभी के लिए जो मैंने कैप्टनसी दी है वो मेडिसन को दी है, जो इस सीजन के one of the best player या द बेस्ट प्लेयर है लेस्टर के। वाइस कैप्टनसी अगर आप एक ड्रॉ के लिए जा रहे हैं तो आप काल्वर्ट लुइन को देना, ऑल्दो रिस्की होगा, आप मैकनील को दे सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं स्लाइटली लेस्टर को बैक कर रहा हूँ, तो मेरा वाइस कैप्टन अभी के लिए होगा बार्न्स। अगर आपको वार्डी पे ट्रस्ट है आप चाहे इनको भी दे सकते हैं, लेकिन ये भी थोड़ा रिस्की मूव हो सकता है। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम थी। अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से, तो मेरे Telegram Channel का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।